Skies are bleeding on me. Why'd you leave me lonely? Feeling Whitney Stony, fighting for your love.
अस्सलाम वालेकुम everyone, welcome back to my channel. आज मैं शेयर कर रही हूँ methi matar malai की रेसिपी और बहुत ही इजी और सिंपल डिश है जो पराठे पूरी के साथ अच्छे से जा सकती है मतलब कि उसके साथ टेस्टी लगती है। तो देखिए इसके इंग्रेडिएंट्स सब में पहले तो मैंने मटर लिया है एक कटोरी भर कर और इसे हमें बॉईल करना है मेथी के साथ। और ये है मलाई फ्रेश क्रीम है घर की। आप चाहिए तो अमूल की या तो कोई भी जो आ, मिलती है मार्केट में वो ले सकते हो क्रीम। और ये देखिए इसमें खड़े मसाले हैं, इसमें तेज़ पत्ता है चार छोटी इलायची है, ये हरी इलायची, लौंग है आठ दस और काली मिरी है और दालचीनी है। आपको जितना तेज़ चाहिए वो हिसाब से आप काली मिरी ले सकते हो। और उसके बाद मैंने दो बड़े प्याज का इस तरीके से रफली चॉप कर लिए थे मोटे मोटे जिसको हमें हमें भूनना है, इसको इसका पेस्ट बनाना है। और ये है अदरक और लहसुन और हरी मिर्ची। हरी मिर्ची भी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा ले सकते हो। और ये सब जो है इंग्रेडिएंट्स को हमें अदरक, लहसुन और उसको हमें भूनना है। और ये देखिए मेथी को मैंने धो कर और अच्छे से कट कर लिया था। और ये जो हमें खड़े मसाले हैं उसमें से सिर्फ़ तेज़ पत्ता मैं निकाल लूँगी और बाकी ये जो सब है इनको हमें थोड़ा सा दो मिनट के लिए भूनना है गैस पर, फिर उसका हमें पाउडर करना है ठंडा करके। और इसमें जो है ना मैंने काजू भूल गई थी आप लोगों को पता ना, बाद में मैंने काजू भी ऐड किया था। किसमें, उसमें प्याज वाले जो ग्रेवी बनेगी ना, उसमें मैंने काजू भी ऐड किया था। और ये है खड़ा ज़ीरा, अक्खा ज़ीरा, एक चम्मच मैंने ऐड किया है, ये भी मैं भूल गई थी बताना। तो अक्खा ज़ीरा भी आप डालकर इसमें भून करके दो मिनट के लिए ठंडा कर लो, फिर आप इसको बारीक पीस लो। ये कढ़ाई में मैंने दो गिलास पानी लिया है, उसमें मेथी और मटर ऐड किया है और नमक ऐड किया है। आप चाहे तो कुकर में एक दो सीटी ले सकते हो, जल्दी हो जाएगा। और मैंने इस तरीके से उसको बॉईल किया था और फिर उसके बाद उसको मैंने उसका पानी निकाल कर छान कर रख लिया था छन्नी में। और उसी कढ़ाई में अभी मैं देखिए ये मैंने पीस लिया है खड़ा मसाला, सूखा मसाला। और अभी मैं इसमें एक चम्मच ऑयल ऐड करूँगी और हमारा प्याज रफली चॉप और अदरक, लहसुन और हरी मिर्ची और काजू ऐड करूँगी। आठ दस काजू ऐड करिए, आपको जितना ग्रेवी बनाना है वो हिसाब से नमक ऐड किया है अभी। और उसको जो है मीडियम फ्लेम पर मैं भूनूँगी, ज़्यादा उसको गोल्डन ब्राउन नहीं करना है, सिर्फ उसका कलर थोड़ा सा हल्का होना चाहिए।
इस तरीके से हमें भूनते हुए, चलाते हुए ऐड करना है। ये देखिए, इसमें मैंने काजू ऐड किया, भूल गई थी आपको बताना। तो सीधा मैंने मिक्सी की जार में ही ऐड कर दिया है। अभी ये मसाला ठंडा होने देना है, मैं अच्छी तरीके से पूरा ठंडा हो जाएगा तो अब इसे पीसना है और एकदम बारीक पेस्ट बनाना है उसका। फिर बाद में हम उसे बाद में उसी कढ़ाई में हम इसे पका देंगे। ये देखिए इस तरीके से पीस लेना है बारीक। और फिर उसी कढ़ाई में मैंने ऑयल ले लिया है। और बहुत ही इजी और सिंपल और टेस्टी डिश है ये। ये देखिए, ये जो है मैंने रखा था दा तेज़ पत्ता उसे इसमें ऐड कर दिया है। और फिर जो मसाला मैंने पीस कर रखा था प्याज का, वो इसमें ऐड किया है। और उसको हम मीडियम फ्लेम पर भून लेंगे पाँच छः मिनट तक, क्योंकि ऑलरेडी ये भुना हुआ ही मसाला है ऑयल ऑयल में तो ज़्यादा उसको भूनने की ज़रूरत नहीं है। बस पाँच छः मिनट ही आपको मीडियम फ्लेम पर भूनना है और कंटिन्यू चलाते हुए भूनिए, क्योंकि काजू है उसमें तो वो फिर नॉन स्टिक कढ़ाई भी हो तो फिर उसमें भी लगने का डर होता है। तो इसीलिए कंटिन्यू आपको पाँच छः मिनट तक इस तरीके से भूनते हुए चलाना है। और फिर उसमें जो हमने मेथी और मटर बॉईल करके रखे वो ऐड करना है और फ्रेश क्रीम जो हमने रखे थे वो ऐड करना है। ये देखिए ऑयल रिलीज़ हो चुका है इसमें आ, मसाले में। तो हम इसमें अभी जो सूखा मसाला पीस कर रखे हैं वो ऐड करेंगे और फ्रेश क्रीम ऐड करेंगे। मैंने दो बड़े चम्मच ऐड किया है क्योंकि घर में जिस जितना आपको लगता है आप उतना टेस्ट के हिसाब से ऐड कर सकते हो, मसाले अपने अकॉर्डिंग चेंज कर सकते हो। इस स्टेज पर है ना आप इसमें लाल मिर्ची का पाउडर भी ऐड कर सकते हो, मैंने स्किप कर दिया था, वो मैंने नहीं ऐड किया था। और ये बॉइल्ड मेथी और मटर ऐड किया है और उसको ढक कर हमें दो तीन मिनट तक ही पकाना है। ये देखिए हमारा methi matar malai रेडी हो गया है सर्व के लिए। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करिए, आपको वीडियो ज़रा भी अच्छा लगा है तो लाइक करिए और कमेंट करके मुझे बताइए। अल्लाह हाफिज़।